दोस्तों, हर किसी को कभी ना कभी पेट की समस्या हो जाती है, जैसे कि गैस बन जाती है, बदहजमी हो जाती है, खाया पिया पचता नहीं है, या फिर आपके बहुत ज़्यादा पेट भारी लगता है, थोड़ा कस्सा कुछ खा लिया और पेट में जैसे कि गैस बनने लगती है, एसिडिटी बनने लगती है। तो आप घबराएँ बिल्कुल नहीं, इस घरेलू नुस्खे को, यानी कि जब कभी भी आपके प्रॉब्लम हो, पेट में बहुत ज़्यादा गैस बन गई है, बदहजमी हो गई है, तो आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए। ये नुस्खा बनाने के लिए आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको अपनी किचन में ही सारी सामग्री मिल जाएगी। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है, ये है दोस्तों अजवाइन। अजवाइन पेट के हाजमे के लिए बहुत अच्छा होता है, कितना भी गैस बना हुआ हो। दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर पेट में गैस बन जाए, कब्ज बन जाए और बहुत ज़्यादा अफारा सा लगे, पेट भारीपन लगे, तो इतनी प्रॉब्लम होती है, बहुत तेज़ दर्द भी होता है। तो आप अगर दर्द को नहीं बर्दाश्त करना चाहते हैं, झेलना नहीं चाहते हैं, इस नुस्खे का तुरंत इस्तेमाल कर लेना। तो आपको एक चम्मच लेना है अजवाइन। अजवाइन हमारे पेट के हाजमे के लिए बहुत अच्छा होता है और बैक्टीरिया को ख़त्म करता है। और दूसरी सामग्री मैंने डाल दिया है पाँच से छः काली मिर्च। ये भी हमारे पेट में जो खाया पिया खाना होता है उसको हजम करता है और साथ ही साथ जो ये अजवाइन है ये आपकी गैस को तुरंत बाहर निकालेगा। पाँच मिनट के अंदर आपको इस चूरन से फ़ायदा मिलेगा। तो आपको क्या करना है, दोनों चीज़ों को अच्छे से भून लेना है, यानी कि हल्का सा इसे रोस्ट करना, बहुत ज़्यादा काला वगैरह मत कर लेना, हल्का सा रोस्ट कर लेना। और ये बिल्कुल भी गर्म नहीं करेगा, आप इतना ना घबराएं कि आपको ये गर्म कर जाएगा, नहीं। आपको ये नुस्खा तब लेना है जब आपके पेट में गैस बने, अफारा सा लगे, पेट भारी लगे, खट्टी डकारें आ रही हैं, तो आप ये नुस्खा तुरंत इस्तेमाल कर लेना। तो आपको क्या करना है, इसको बना करके और इसको इमाम दस्ते में डाल करके या फिर किसी भी चीज़ से आप इसका एक बारीक पाउडर बना लीजिए। यहाँ पे मैं इमाम दस्ते में डाल दिया है, इसका पाउडर मैं बारीक सा बना लूँगी। तो इस तरीके का चूरन आप बना करके किसी एक एयर टाइट डिब्बी में भी भर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो इससे पहले आप आए हैं दोस्तों NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber channel पर, तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर ज़रूर कर देना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने चूरन बना लिया है। तो इस तरीके से आप अगर होममेड चूरन को बनाओगे और इसको खाओगे तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। और जो आप मार्केट का चूरन खाते हैं दोस्तों, हर घर में, हर घर में आपको एक मार्केट का चूरन मिल जाएगा पेट के खाने को हजम करने के लिए। लेकिन आप लोग नहीं जानते हैं कि उस चूरन में शुद्धता नहीं होती है, आपकी आंतें तक कट सकती है ना उस चूरन से। लेकिन आप अगर इस तरीके से होममेड चूरन का इस्तेमाल करोगे तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और मात्र पाँच मिनट लगेगा, आपको आराम भी मिल जाएगा। कितनी भी खट्टी डकारें आ रही हों या सिर्फ आपका पेट भारीपन लग रहा हो या गैस बन रही हो, आप इसका इस्तेमाल करिए, पाँच मिनट में देन देर आपको आराम मिलेगा। तो अब आपको क्या करना है, इस तरीके से चूरन बना करके किसी भी डिब्बी में रख लीजिए। जब कभी भी प्रॉब्लम हो आप पाउडर निकालिए, खा लीजिए। अब खाने का तरीका आपको क्या करना है, आप इसे चाहो तो पानी में घोल करके खा सकते हो। अच्छा, इस चूरन में आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा काला नमक भी मिला सकते हो, लेकिन जो बीपी के पेशेंट हैं वो काला नमक बिल्कुल ना मिलाएं, यानी जिनको बीपी बढ़ता है तो वो नमक बिल्कुल ना मिलाएं, आप ऐसे ही खाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने नमक नहीं डाला है, आप चाहो तो इसमें काला नमक डाल सकते हो। अब आपको इसको लेना कैसे, आप इस एक चम्मच पाउडर को आप चाहो तो इस गर्म पानी में, यानी कि गुनगुने पानी में डाल करके मिक्स कर सकते हो। पाउडर पानी में डाल करके भी पी सकते हो, या फिर आप सिर्फ पाउडर खा लीजिए और पानी पी लीजिए। तो इस तरीके से आपको लेना है और जब आप इस पाउडर को लें, पाँच मिनट में आपको आराम मिल जाएगा। तो, तो आप इसे चाहें तो पाउडर खा लीजिए और पानी पी लीजिए। तो इस तरीके से आप एक से दो बार इसको पी लेना, इस पाउडर को ले लेना। आप देखना आपकी गैस, अफारा, भारीपन पेट का, एसिडिटी यानी कि बदहजमी आपकी बिल्कुल सही हो जाएगी। इस नुस्खे का ज़रूर इस्तेमाल करना। अगर आपकी बहुत ज़्यादा पुरानी गैस है, यानी कि परमानेंट पेट में बदहजमी बनी ही रहती है, कब्ज बना ही रहता है, तो आप इसे लगातार नियम से रोज़ रात में खाने के पहले एक चम्मच लेना। आप देखना आपकी सारा गैस कब्ज बनना ही बंद हो जाएगा और आपका पेट बिल्कुल सुबह साफ होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें।